नमस्कार, आप देख रहे हैं R9 TV. मैं हूं आपके साथ श्वेता भट्टाचार्य। BULLETIN की शुरुआत करते हैं बड़ी खबर के साथ। जी हां, रक्षा मंत्री rajnathsingh की पाकिस्तान को चेतावनी। दो टूक शब्दों में रक्षा मंत्री rajnathsingh ने पाकिस्तान को चेतावनी देते हुए कहा है कि भारत के खिलाफ आतंकवाद रोक दे पाकिस्तान। जी हां, रक्षा मंत्री rajnathsingh ने चेतावनी दी है पाकिस्तान को और कहा है कि अब पाकिस्तान सुधर जाए और भारत के खिलाफ जो आतंकवादी गतिविधि पाकिस्तान की तरफ से होती है उस पर पाकिस्तान रोक लगाए। भारत को कमजोर करने की कोशिशें पूरी तरह से नाकाम होंगी, ये कहना है रक्षा मंत्री rajnathsingh का। जिस तरह से लगातार हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान की तरफ से सीज फायर का उल्लंघन किया जा रहा है, धारा 370 हटने के बाद से पाकिस्तान पूरी कोशिश कर रहा है जम्मू कश्मीर में अशांति फैलाने की, उस पर अब रक्षा मंत्री rajnathsingh ने कहा है कि पाकिस्तान सुधर जाए और भारत के खिलाफ आतंकवादी गतिविधियों को रोक दे। हम किसी भी हालात से निपटने के लिए तैयार हैं, यह कहना है रक्षा मंत्री rajnathsingh का। जम्मू कश्मीर के विकास के लिए सरकार पूरी तरह से प्रतिबद्ध है। तो साफ तौर पर चेतावनी देते हुए रक्षा मंत्री rajnathsingh ने पाकिस्तान को चेताते हुए यहां कह दिया है कि हम किसी भी तरह की स्थिति से निपटने के लिए तैयार हैं। आपको बता दें कि किस तरह से पाकिस्तान सीज फायर का उल्लंघन कर रहा है धारा 370 हटने के बाद से, और लगातार पाकिस्तान की तरफ से भारी गोलीबारी देखने को मिली है और भारतीय सेना मुंहतोड़ जवाब दे रही है। हालांकि भारतीय सेना के एक जवान कल शहीद हो गए थे, लेकिन अब रक्षा मंत्री का यह बयान सामने आया है। पाकिस्तान को चेतावनी दी है rajnathsingh ने और कहा है कि आतंकवादी गतिविधि भारत के खिलाफ जो पाकिस्तान चलाता है उस पर रोक लगाए पाकिस्तान।
भारत और पाकिस्तान के बीच बात होनी चाहिए। किस बात पर बात होनी चाहिए? कौन सा मुद्दा है जिस पर बात होनी चाहिए? क्यों बात होनी चाहिए? बात यदि पाकिस्तान के साथ होगी तभी होगी जबकि जो आतंकवाद को संरक्षण देने का काम, पैदा करने का काम पाकिस्तान अपनी धरती पर कर रहा है, जब तक उस आतंकवाद को समाप्त नहीं करता है तो पाकिस्तान से बातचीत करने का कोई कारण नहीं है मेरे बहनों भाई। और आगे भी जो बातचीत होगी, किस मुद्दे पर बातचीत होगी? अरे बात होगी अब तो पाक अधिकृत कश्मीर पर बात होगी बहनों भाई, और किसी मुद्दे पर बात नहीं होगी।
चलिए रुक करते हैं अगली खबर का। खबर हरियाणा से है। सीएम manoharlal की जन आशीर्वाद यात्रा की आज शुरुआत हुई है। जी हां, कालका में रैली के साथ यात्रा का आगाज हुआ है। rajnathsingh और जयराम ठाकुर रैली के दौरान मौजूद रहे। तो सीएम manoharlal ने जन आशीर्वाद यात्रा की शुरुआत की है। अब की बार 75 पार के नारे के साथ सीएम manoharlal की जन आशीर्वाद यात्रा की शुरुआत जो है वो कालका से हुई है। rajnathsingh ने यात्रा को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया।
जन आशीर्वाद यात्रा का आगाज रैली से हुआ है। इस दौरान केंद्रीय मंत्री rajnathsingh, हिमाचल प्रदेश के सीएम जयराम ठाकुर समेत प्रदेश के कई मंत्री और कार्यकर्ता जो है वो मौजूद रहे। रैली स्थल पर रक्षा मंत्री rajnathsingh का सीएम manoharlal और बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सुभाष बराला ने स्वागत किया।
हम लोगों ने 2014 में आपके आशीर्वाद से ये सरकार बनाई थी। पहली बार भारतीय जनता पार्टी को बहुमत देकर के आप लोगों ने आशीर्वाद दिया था। पाँच साल पहले जो हमने संकल्प किए थे, जो घोषणाएँ की थी, एक पारदर्शी सरकार, एक पारदर्शी सरकार भ्रष्टाचार को जड़मूल से नष्ट करके मानव जीवन को कैसे सुखी बनाया जाए, अपने प्रदेश की गरीब जनता को कैसे उसकी समस्याओं में से बाहर निकाला जाए, जीवन शैली को कैसे सुलभ बनाया जाए, विकास के काम कैसे आगे बढ़ाए जाए, ये सब काम भाइयों बहनों हमने किए। हमने अपनी सरकार बदलने के बाद पिछली सरकारों का जो काम काज करने का तरीका था वो सब बदला। कामकाज करने का तरीका हमने बदला, लेकिन बदलने के बाद उसको पचाने में बहुत लोगों को तकलीफ भी हुई, लेकिन जिन लोगों को उसकी सुविधा का लाभ मिला उन लोगों ने भूरी भूरी प्रशंसा भी की। पिछली सरकारों का कोई एम होता था अलग से, हम सब जानते हैं उनका क्या एम होता था, और उस एम को प्राप्त करने के लिए विभिन्न प्रकार के गेम वो खेलते थे। उनके एम और गेम अलग थे, हमारे एम और गेम भाइयों बहनों अलग हैं। उनके एम गेम में राजसत्ता को भोगना, उनके एम में राजसत्ता को भोगना और भोग करके मैं, मेरा घर, मेरा परिवार, ये कैसे साधन संपन्न हो, कैसे उसके धन के अंबार भरे और उसके लिए चाहे भ्रष्टाचार करना पड़े, चाहे दलाली करनी पड़े, कोई भी तरीका करने के लिए वो सब गेम खेलते थे। हमारा एम, हमको भी अपने परिवार को सुखी करना है, यहां तक तो एक हो सकता है, लेकिन अंतर यह है उनका परिवार, उनके बेटे, उनके बेटियां, उनके रिश्तेदार, उनके चार दीवारी के अंदर रहने वाले रिश्तेदार, वो उनका परिवार। लेकिन भाइयों बहनों, भारतीय जनता पार्टी ने जो संस्कार हमको दिया है, हमारा भी परिवार है, लेकिन हमारा परिवार हरियाणा की ढाई करोड़ जनता है, इस ढाई करोड़ जनता के लिए करना है।
चलिए रुक करते हैं अगली खबर की ओर। जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाए जाने से बौखलाए पाकिस्तान अब परमाणु युद्ध की धमकी पर उतर आया है। पाकिस्तानी सेना के मेजर जनरल आसिफ गफूर ने गीदड़ भपकी देते हुए कहा है कि कश्मीर पर परमाणु युद्ध का खतरा है। सेना के प्रवक्ता मेजर जनरल आसिफ गफूर ने कश्मीर पर पाकिस्तान के शीर्ष अधिकारियों के साथ बैठक के बाद ये बात कही है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में पाक विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी भी मौजूद थे। और चलिए बात करेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के भूटान दौरे की। पीएम मोदी के भूटान दौरे का आज आखिरी दिन है। रॉयल यूनिवर्सिटी में छात्रों को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज संबोधित किया। युवा और आध्यात्मिकता हमारी ताकत है, ये कहना है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का। परीक्षा में तनाव न ले छात्र, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब युवाओं को संबोधित कर रहे थे तो ये सारी बातें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कही। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आज भूटान दौरे का दूसरा और आखिरी दिन है। आपको बता दें कि पीएम मोदी ने रॉयल यूनिवर्सिटी में छात्रों से मुलाकात की और उन्हें संबोधित किया। उन्होंने छात्रों से कहा कि वो परीक्षा को लेकर तनाव न लें। पीएम मोदी ने अपनी लिखी पुस्तक एग्जाम वॉरियर्स की भी चर्चा की। पीएम ने कहा कि युवा और आध्यात्मिकता हमारी ताकत है। इससे पहले कल पीएम मोदी ने रुपे कार्ड लॉन्च किया। इससे दोनों देशों के नागरिकों को सुविधा होगी। इसके अलावा पीएम मोदी ने नौ समझौते पर हस्ताक्षर भी किए। अगली खबर यूपी से है। यूपी के cmyogi आदित्यनाथ गोरखपुर और महाराजगंज के दौरे पर हैं। योगी ने महाराजगंज में चिकित्सा परामर्श केंद्र में कार्यक्रम और स्वास्थ्य शिविर में शिरकत की है। उसके बाद गोरखपुर पहुँचे हैं योगी आदित्यनाथ, जहाँ उन्होंने सूर्यकुंड धाम मंदिर में आयोजित कार्यक्रम में शिरकत की। कई योजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास योगी आदित्यनाथ ने किया। यूपी के सिद्धार्थनगर में स्वच्छता अभियान के नाम पर सरकारी पैसे की लूट मची हुई है। यहाँ के बांसी ब्लॉक में टॉयलेट्स बनाए जा रहे हैं, लेकिन इनके कंस्ट्रक्शन में किसी भी स्टैंडर्ड का ध्यान नहीं रखा जा रहा है। कई तो आधे अधूरे बनाकर छोड़ भी दिए गए हैं। सरकारी योजना के तहत जिन गाँव वालों के घर टॉयलेट बनाए जाने थे, उनके नाम से भी सरकारी रकम निकाल ली गई है।
शौचालय हमको कुछ भी नहीं मिला है, अभी तक कुछ भी नहीं मिला। हम लोग जो है अपना खुद का बनाया। जी। बनाया बगैर हमको कुछ भी नहीं मिला। इन्होंने बुलाया भी बांसी में कि बांसी में आओ, मैं वहाँ पे देता हूँ आपको। सारा दिन आदमी जा करके वहाँ बैठा और बैठने के बाद इसने कुछ भी नहीं दिया और तीन तीन हजार रुपया और नगद कैश भी लिया कि मैं उसका देता हूँ पैसा। कोई पैसा नहीं दिया, एक रुपये भी नहीं दिया है।
बढ़ते अगली खबर की ओर। पहाड़ों पर लगातार हो रही बारिश से हथनीकुंड बैराज में जलस्तर बढ़ रहा है। यमुना उफान पर है। दिल्ली पर बाढ़ का खतरा मंडरा रहा है। हथनीकुंड बैराज से छोड़ा गया पानी अगले बहत्तर घंटों में दिल्ली तक पहुँच जाएगा।
हर साल बारिश के मौसम में ये आम बात है। लिहाजा दिल्ली में यमुना के करीब के इलाकों में बाढ़ का खतरा जो है वो मंडराने लगा है। खबर हिमाचल से है। हिमाचल प्रदेश में bhuskhalan, बाढ़ और बारिश का कहर जारी है। रिब्बा और किन्नूर इलाके में bhuskhalan के चलते नेशनल हाईवे पांच पूरी तरह से बंद हो चुका है। मंडी कुल्लू नेशनल हाईवे वाहनों के लिए बंद कर दिया गया है। व्यास नदी का जलस्तर खतरे के निशान के ऊपर बताया जा रहा है। खबर बिहार से है। बिहार के बाहुबली निर्दलीय विधायक anantsingh को गिरफ्तार करने के लिए पटना पुलिस उनके सरकारी आवास पर पहुंची। जब anantsingh को पुलिस के आने की भनक लगी तो वो आवास के पिछले दरवाजे से फरार हो गए। पुलिस ने anantsingh के सरकारी आवास से एक शख्स को गिरफ्तार किया है जिसका नाम छोटन बताया जा रहा है। छोटन नाम का ये शख्स हत्या समेत कई आपराधिक मामलों में वांटेड बताया जा रहा है। इससे पहले anantsingh के पुश्तैनी घर पर पुलिस के छापे में ए के फोर्टी सेवन समेत कई हथियार बरामद हुए थे। रुक करते हैं अगली खबर की ओर। गृह युद्ध की आग में झुलस रहे अफगानिस्तान की राजधानी काबुल में एक शादी समारोह में बड़ा धमाका हुआ है, जिसमें 60 से ज्यादा लोगों की मौत बताई जा रही है, जबकि 182 से ज्यादा लोग घायल बताए जा रहे हैं। जब यह धमाका हुआ उस वक्त वेडिंग हॉल मेहमानों से खचाखच भरा हुआ था। इस धमाके के बाद वहां अफरा तफरी का माहौल देखने को मिला। काबुल में शादी समारोह के दौरान ये हादसा पेश आया है, जिसमें 60 लोगों की मौत बताई जा रही है और 182 लोग घायल हुए हैं। बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। दीजिए इजाजत, आप देखते रहिए R9 TV. नमस्कार।